नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप देख रहे हैं Live Bihar. बिहार में कोरोना का संक्रमण जिस प्रकार से हर दिन अपने रफ्तार के साथ आगे बढ़ता नजर आ रहा है, ऐसे में बिहार में अब Lockdown की मांग भी काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो गई है। 18 अप्रैल को नीतीश सरकार ने यह फैसला लिया कि केवल नाइट कर्फ्यू ही लगाया जाएगा, लेकिन उनके इस फैसले पर बीजेपी के ही प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने सवाल खड़े कर दिए थे और उसके बाद जेडीयू और बीजेपी के नेताओं के बीच में कुछ जुबानी जंग भी देखने को मिली थी। लेकिन अब बिहार सरकार में मंत्री, राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री हैं रामसूरत राय, उन्होंने भी Lockdown की मांग कर दी है। उनका कहना है कि जिस प्रकार से संक्रमण बिहार में लगातार अपना पैर पसारते नजर आ रहा है, ऐसे में एकमात्र विकल्प फिलहाल Lockdown ही है। बिहार को भी छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र बनने से अगर बचाना है तो जितना जल्दी हो सके Lockdown लगाना होगा। पिछले कुछ दिनों में उनके पास लगातार फोन कॉल्स आ रहे हैं, जहां पर लोग जो हैं चिकित्सीय सुविधा और अस्पतालों में एडमिट होने को लेकर उनसे मदद मांग रहे हैं। ऐसे में उनका कहना है कि जिस प्रकार से अभी स्थितियां प्रतिदिन बिगड़ते नजर आ रही हैं, ऐसे में सरकार को एक कड़ा फैसला Lockdown को लेकर लगाना होगा और सरकार इस पर जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी कार्रवाई करे। आपको मालूम होगा कि 18 अप्रैल को Lockdown की जगह नाइट कर्फ्यू लगाने की घोषणा बिहार सरकार द्वारा की थी, लेकिन जो सर्वदलीय बैठक उसके एक दिन पहले हुई थी उसमें एनडीए की सबसे बड़ी सहयोगी पार्टी बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने Lockdown की मांग की थी। उनका कहना था कि अगर संक्रमण को जल्द से जल्द रोकना है तो Lockdown बेहद जरूरी है। लेकिन छोटी पार्टियों में से एक जीतन राम मांझी की हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा और जीतन राम मांझी भी उस सर्वदलीय बैठक में मौजूद थे। उन्होंने भी Lockdown के समर्थन में अपना बयान नहीं दिया था। उनका कहना था कि Lockdown नहीं लगाना चाहिए। बाद में फैसला नीतीश कुमार ने जीतन राम मांझी के बयान के आधार पर लिया, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष की बातों को नकार दिया और नाइट कर्फ्यू लगाया, Lockdown नहीं लगाया। और उसके बाद ही कई बार जेडीयू और बीजेपी के नेताओं के बीच में जुबानी जंग भी देखने को मिली। लेकिन अगर बात करें बिहार में बढ़ते संक्रमण की तो मामला काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ चुका है। लगातार नए मरीजों की मिलने की संख्या 12,000 से ऊपर दिखाई दे रही है। पिछले 24 घंटे की भी बात करें तो 12,600 से ज़्यादा नए संक्रमित मरीज पूरे बिहार में मिले हैं। कोरोना से मरने वालों की संख्या भी 2000 के पार चली गई है। ऐसे में जो संक्रमित मरीजों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रही है, उसे रोकने के लिए सरकार को कुछ सख्त कदम उठाने होंगे। और सरकार में जो मंत्री हैं बीजेपी के, खासकर वो Lockdown की लगातार मांग कर रहे हैं। भले ही नीतीश कुमार उनकी बातों को इग्नोर कर रहे हैं, लेकिन कितने दिनों तक और कब तक इग्नोर कर पाएंगे ये देखने वाली बात है, क्योंकि लगातार अब बड़े-बड़े जो यहाँ पर डॉक्टर्स हैं वो भी Lockdown की तरफदारी करते नजर आ रहे हैं और यहाँ तक कि जो रणनीतिकार हैं वो भी इस बात को लेकर बयान दे रहे हैं कि जिस प्रकार से दिल्ली और झारखंड में Lockdown लगाया गया, ऐसे में बिहार को भी ये ज़रूरत है कि जल्द से जल्द तीन दिनों का ही कम से कम Lockdown लगाए ताकि संक्रमण जो फैला है वो घरों में ही रहे और जांच रिपोर्ट आ जाए तो उनका अच्छे से इलाज हो सके और जो संक्रमित लोग हैं बाहर ना निकले और संक्रमण का प्रसार कम से कम हो। तो ऐसे में नीतीश सरकार के ऊपर बीजेपी के नेता और बीजेपी लगातार Lockdown को लेकर दबाव बना रही है। हालांकि खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बयान दिया है कि Lockdown अंतिम विकल्प होना चाहिए। क्या बिहार अब अंतिम विकल्प की ओर बढ़ चुका है? बीजेपी के तरफ से जिस प्रकार से Lockdown की मांग की जा रही है, इससे कहना कतई गलत नहीं होगा कि बिहार शायद अब Lockdown की तरफ आगे कदम बढ़ा रहा है। जिलों में डीएम अपने स्तर से जरूर फैसले ले रहे हैं, कहीं पर वीकेंड Lockdown भी लगाया गया है, लेकिन आपसी सहमति के साथ। सरकार इस पर क्या आदेश देगी इसका इंतजार होगा। बिहार में फिलहाल कोरोना की स्थिति लगातार प्रतिदिन बिगड़ती ही नजर आ रही है। आप बने रहिए Live Bihar के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर Subscribe और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।